जय हिंद। साल 2024 का लोकसभा चुनाव अब कुछ ही दिन शेष रह गया है। ऐसे में भारत की दो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टियां bjp और congress ने लोकसभा चुनाव 2024 के लिए अपना चुनावी घोषणा पत्र जारी कर दिया है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि bjp और congress के द्वारा यह जो चुनावी घोषणा पत्र जारी किया गया है, इसमें भारत की जनता को इससे लाभ क्या है। साथ ही साथ यह भी जानेंगे कि पिछले 10 सालों में भारतीय जनता पार्टी ने जो अपने चुनावी घोषणा पत्रों के जरिए वादा किया था भारत की जनता से, उन वादों में से कितना प्रतिशत वादा और किन किन वादों को उन्होंने पूरा किया है। इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा, आपको पता चल जाएगा कि bjp और congress के द्वारा जो घोषणा पत्र जारी किया गया है उनमें से भारतीयों के लिए कौन सा घोषणा पत्र ज्यादा लाभदायक है और कौन सा घोषणा पत्र सिर्फ और सिर्फ एक जुमला है। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग congress के घोषणा पत्र को जानते हैं कि congress ने 2024 के लोकसभा चुनाव में अपने घोषणा पत्र में क्या कहा गया। देखिए, भारत में जब किसी सरकार के बारे में हम लोग बात करें तो उस सरकार के द्वारा भारत के युवा, महिला, दलित, गरीब, पिछड़ा वर्ग, हर एक व्यक्ति को समान अधिकार देते हुए, उनकी जरूरतों को ध्यान में रखते हुए अपने पॉलिसीज को लाना चाहिए, अपने योजनाओं को लाना चाहिए, अपने स्कीम्स को लाना चाहिए। तो congress के द्वारा यह जो घोषणा पत्र तैयार हुआ है, इसमें आप हर एक वर्ग के लिए एक कैटेगरी देख पाएंगे कि किस प्रकार से सिस्टमेटिक तरीके से भारत के जो वास्तविक जरूरतें, जो देश की नेशनल इश्यूज है, उस पर बात करते हुए घोषणा पत्र सामने आया है, जिससे आपको संतुष्टि होगा कि हाँ, रियलिटी में अगर ये चीज मुझे मिलेगी तो मुझे बहुत फायदा होगा। इन घोषणा पत्रों में अगर बात करें तो congress ने युवाओं के लिए सबसे पहले जो घोषणा पत्र में जिक्र किया उसमें था कि केंद्र सरकार के द्वारा 30 लाख खाली पद सरकारी नौकरियों को भरा जाएगा। 30 लाख जो नौकरियां है सेंट्रल गवर्नमेंट की, उसको सबसे पहले युवाओं के लिए हम लोग भरेंगे। दूसरा है कि जॉब कैलेंडर हम लोग जारी करेंगे, एग्जामिनेशन कैलेंडर, हर एक डिपार्टमेंट का एग्जामिनेशन कैलेंडर हम लोग जारी करेंगे। congress के द्वारा युवाओं के लिए तीसरा जो घोषणा पत्र में शामिल किया गया वो है कि सरकारी परीक्षा का फॉर्म फ्री में भरा जाएगा। यानी कि जो आप जॉब SSC की, बैंकिंग की, RAILWAY के आप फॉर्म्स भरते हो, यूपीएससी के फॉर्म भरते हो, आपको एक नॉमिनल चार्जेस लगता है। वो congress ने अपने घोषणा पत्र में बोला कि हमारी सरकार बनेगी तो आपको फॉर्म भरने का पैसा नहीं लगेगा। चौथा है कि पेपर लीक के खिलाफ कठोर कानून। आपने देखा अभी उत्तर प्रदेश में पेपर लीक हुआ, झारखंड में JSSC सीजीएल का पेपर लीक हुआ और भारत के कई राज्यों में आए दिन सरकारी नौकरियों में पेपर लीक की घटनाएं दिखाई पड़ती है, चाहे वो congress की सरकार उस राज्य में हो या bjp की सरकार हो। तो इसलिए पेपर लीक का के लिए कानून बनाना बहुत जरूरी था, उसके बारे में भी इन्होंने बात किया। पांचवा है कि भारत में आज के डेट में जो सबसे गंदा मजाक युवाओं के साथ हुआ है, देश की फौज के साथ हुआ है, वो है अग्निपथ स्कीम। अग्निपथ स्कीम में जिस प्रकार से युवाओं को ठगा जा रहा है, इसके बारे में हर एक युवा अपने अंदर आक्रोश भर के रखा हुआ है।
देश की सरकार कहती है कि पांच साल में, चार साल में एक युवा को हम लोग रिटायर्ड कर देंगे। बीस में नौकरी लगा तो चौबीस की उम्र में वो रिटायर्ड हो जाएगा। हाँ, इस बीच अगर वो देश के लिए शहीद हो गया तो उसको कुछ नहीं मिलने वाला है। अग्निवीर स्कीम देश को गर्त में ले जाने वाला, भारत के युवाओं को देश में देशभक्ति की भावना अपने अंदर समाये रखने वाले युवाओं के लिए एक श्राप सा है अग्निवीर स्कीम। और उस अग्निवीर स्कीम को बंद करने के बाद जो है congress ने अपने स्कीम में की है। छठा है कि जितने भी ग्रेजुएट्स हैं और जितने भी डिप्लोमा प्राप्त स्टूडेंट है, मैक्सिमम दो ही कैटेगरी में जाते हैं, या तो ग्रेजुएशन वाले कैटेगरी में या तो डिप्लोमा वाले, यानी कि एक टेक्निकल एक नॉन टेक्निकल फील्ड में जाते हैं छात्र। तो जितने भी भारत के छात्र हैं जो टेक्निकल या नॉन टेक्निकल यानी कि ग्रेजुएट और डिप्लोमा धारी बेरोजगार अगर होए तो उनको हुनरमंद बनाने के लिए भत्ता दिया जाएगा, बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। एक उनके लिए भी स्कीम लाया जाएगा ताकि वो जो है अपने ज्ञान को, अपने अंदर जो नॉलेज है उस नॉलेज को परिपक्व तरीके से कुछ आय जनरेट करने के लिए इस्तेमाल कर सके। तो congress के छह युवाओं को किए गए वादे ये है। दूसरा है महिलाओं पे बात करते हैं। महिलाओं पे बात करते हुए राष्ट्रीय इंडियन नेशनल congress ने कहा कि महिलाओं को छह हजार रुपए प्रति महीना का भत्ता मिलेगा। छह हजार रुपए हर एक महिला के, हर एक गरीब महिला के बैंक अकाउंट में हर महीने दिए जाएंगे। दूसरा है कि केंद्र सरकार की नौकरियों में तैंतीस परसेंट का रिजर्वेशन मिलेगा महिलाओं को। तीसरा बात इन्होंने कहा कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में महिला जजों की संख्या में बढ़ोतरी होगी। और चौथा है कि गैस सिलेंडर जो है, जो चार सौ रुपए से ग्यारह सौ रुपए हो गया दस सालों में, उसकी भी कीमत को, गैस सिलेंडर की कीमतों को कम किया जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि महिलाओं के, के लिए किए गए वादों में congress का क्या क्या वादा है। आगे बात करते हैं पिछड़ा वर्ग, जो आपका आदिवासी दलित वर्ग है, उनके लिए क्या वादा किया। उनमें पहला कहा गया कि जाति आधारित जनगणना करवाई जाएगी। जो भी वर्ग जाति आधारित जनगणना करवाई जाएंगी, कोई वर्ग अगर वास्तविकता में पिछड़ा वर्ग की श्रेणी में अगर आता है तो उनको नई आरक्षण दी जाएगी। जाहिर सी बात है जातिगत जनगणना में नई आरक्षण के बाद डेफिनेटली उत्पन्न होगी। इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने जनगणना भी नहीं करवाया। आपको यह जान के आश्चर्य होगा कि किसी भी देश की जनगणना युद्ध की स्थिति में, देश में अगर महामारी फैला हुआ है तब भी एनी सिचुएशन में किसी भी देश की जनगणना छूटती नहीं है। अमेरिका जैसा देश है जिसने देश में जब कोविड प्रकोप में था उस समय भी उसने अपनी जनगणना करवाई थी। तो जनगणना इतना महत्वपूर्ण है, इससे यह पता चलता है। लेकिन देश की सरकार ने जनगणना जैसे इतने खतरनाक इशू को इन्होंने इग्नोर किया और इनका वादा था कि जाति आधारित जनगणना करवाएंगे, दस सालों में जाति आधारित जनगणना नहीं हुआ। खैर, उस पर हम लोग कभी विशेष रूप में बाद में बात करेंगे। आगे इन्होंने वादा किया कि ओबीसी आरक्षण की सीमा को हम लोग बढ़ाएंगे। तो इस प्रकार से महिलाओं पिछड़ा वर्ग के लिए ये दो बड़े वादा इन्होंने किया, जाति आधारित जनगणना और ओबीसी के आरक्षण की सीमा को हम लोग बढ़ाएंगे। अपने घोषणा पत्र में congress ने किसानों के लिए बात करते हुए कहा कि फसलों पर किसानों को एमएसपी दी जाएगी। आपको पता है आज से कुछ सालों पहले देश में तीन कृषि कानून आए जिनका बहुत व्यापक पैमाने पर विरोध हुआ। सालों भर दिल्ली के सड़कों पर किसान आंदोलन करते रहे, ठंड में, गर्मी में, बरसात में। लेकिन देश की केंद्र सरकार इतनी ढीठ, इतनी निकम्मी, इतनी कठोर है कि लाखों की तादाद में किसान जिन्होंने सालों भर आंदोलन किया, उस आंदोलन की तरफ एक जरा सा भी महत्व देना जरूरी नहीं समझा। लेकिन जैसे ही पंजाब में इलेक्शन आए, किसान तीनों कृषि बिल को वापस ले लिया गया।
और किसान आंदोलन किसानों को वादा किया गया कि हम लोग आपको एमएसपी देंगे, लेकिन आज तक देश में किसानों को एमएसपी नहीं मिला है। और भारतीय जनता पार्टी का जो नया घोषणा पत्र आया है उसमें भी एमएसपी के बारे में कोई जिक्र नहीं है। तो इतना कठोर कैसे हो सकता है एक देश की सरकार? आगे बढ़ते हैं, गरीबों के लिए वादा करते हुए भारतीय राष्ट्रीय congress ने अपने घोषणा पत्र में कहा कि न्यूनतम आय योजना के तहत गरीब परिवारों को बहत्तर हजार रुपए सालाना मिलेगा। इसके साथ ही जो मनरेगा स्कीम है उसमें तिहाड़ी बढ़ाकर के चार सौ रुपए प्रतिदिन का किया जाएगा। अल्पसंख्यकों के लिए congress ने वादा किया कि सच्चर कमेटी की सिफारिश लागू की जाएगी। दलित के लिए congress ने वादा किया कि भेदभाव के खिलाफ रोहित वे, वेमुला के नाम पर कानून बने, बनाया जाएगा। आगे इन्होंने वादा किया कि स्वास्थ्य पर गहलोत सरकार की चिरंजीवी योजना के तर्ज पर स्वास्थ्य बीमा दी जाएगी और खेल से जुड़े ग्रामीण बच्चों के लिए स्कॉलरशिप दिया जाएगा और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बढ़ावा दिया जाएगा। पूरे घोषणा पत्र को जब आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि इस घोषणा पत्र से डायरेक्टली किसको लाभ मिल रहा है, तो देश की आम जनता को लाभ मिल रहा है, यानी कि हमको और आपको लाभ मिल रहा है। और एक मिडिल क्लास फैमिली, एक गरीब मिडिल क्लास फैमिली और गरीब, इन दो लोगों को टारगेट करते हुए, इन दोनों को लक्ष्य केंद्रित करते हुए ये घोषणा पत्र तैयार हुए। जिस इस पूरे घोषणा पत्र को पढ़ने के बाद मुझे तो सेटिस्फैक्शन है, क्योंकि देखो कोई भी सरकार अगर घोषणा पत्र जारी करती है तो डेफिनेटली है कि उसका 60 से 70 परसेंट तो जरूर ही इंप्लीमेंट करती है, वरना अगला लोकसभा चुनाव में किस मुंह से वो जाएंगे। लेकिन मैं भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र को मैं आपको दिखाऊंगा कि इन्होंने अपने वादों का 50 प्रतिशत भी पूरा नहीं किया अपने 10 सालों में। खैर उसके बारे में बाद में बात करेंगे, पहले हम लोग ये बात कर लेते हैं कि आखिर भारतीय जनता पार्टी ने अपने चुनावी मैनिफेस्टो में, अपने घोषणा पत्र में क्या क्या महत्वपूर्ण बातों के बारे में जिक्र किया, उसको भी हम लोग जान लेते हैं। जहां congress के घोषणा पत्र में आप लोगों को देश के सभी वर्गों को ध्यान में रखते हुए घोषणा पत्र में जिक्र किए गए हैं, वहीं आप भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र को देखोगे तो आपको हंसी आएगा। सिर्फ मोदी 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 हल्ला करने से कुछ नहीं होता है दोस्त, आपको उनसे मिल क्या रहा है, भारतीय जनता पार्टी से मिल क्या रहा है, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए कि मेरे को उससे क्या प्रॉफिट है। अगर मुझे, ये तो वही बात होगी, मैं किसी से इतना ज्यादा इन्फ्लुएंस हूं जो वो मुझे लूट रहा है, मुझे खाने नहीं दे रहा है, हमको सुखी रहने नहीं दे रहा है, लेकिन तब भी जो है उसी के नाम का गुणगान कर रहे हैं। अगर कोई व्यक्ति आपको नुकसान पहुंचाना चाहे, आपके हितों को खत्म करना चाहे, आपके अधिकारों को खत्म करना चाहे, और आप उसी के नाम के गुणगान कर रहे हो, चलो कोई बात नहीं, एक बार हम लोग भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र को भी देख लेते हैं, उसके बाद आगे बात करेंगे। भारतीय जनता पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में क्या क्या महत्वपूर्ण बातें की, इसको हम लोग सबसे पहले बात करते हैं। पहले इन्होंने बोला कि 70 साल के ऊपर के बुजुर्गों को आयुष्मान योजना के तहत 5 लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज किया जाएगा। यह पूरी तरीके से फेक है। आयुष्मान भारत योजना देश का सबसे घटिया योजना है। मैं आप लोगों को यह बताना चाहूंगा, क्योंकि आयुष्मान योजना के तहत कितने लोगों को लाभ मिला, नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग चेक कर लेना, आपको पता चल जाएगा। आयुष्मान भारत योजना बिल्कुल ही फर्जी है, बिल्कुल ही बेकार है। हॉस्पिटल में जब आप इलाज करवाने के लिए जाओगे और आयुष्मान भारत योजना कार्ड के बारे में जिक्र करोगे ना, अस्पताल में आपको रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। इस बात को आप ध्यान रखेंगे, पैसे वैसे नहीं मिलते अस्पताल को। तो आयुष्मान भारत योजना के लिए अगर आप चक्कर में रहोगे तो मरीज, मैं बता रहा हूं, मरीज को कुछ हो जाएगा लेकिन इलाज नहीं होने वाला है। तो आयुष्मान भारत योजना देश की सबसे घटिया स्वास्थ्य योजना है, जो बिल्कुल भी इंप्लीमेंट नहीं है। दो परसेंट पांच परसेंट उसका रिजल्ट देख के कोई भी फायदा नहीं है। आयुष्मान भारत पूरी तरीके से फेल है देश में। तो कहीं ना कहीं जो योजना एक तरीके से पूरी तरीके से फेल है, उसी योजना को प्रॉफिट देने की बात अगर भारतीय जनता पार्टी कर रही है तो बिल्कुल ही बेकार है, बिल्कुल ही वाहियात है, जिसके बारे में देश की जनता को अगर इसमें खुशी हो रहा है, मुझे तो कुछ खुशी वाली बात यहाँ पे समझ में नहीं हो रही, बिल्कुल नहीं समझ में आ रही है कि भाई जो स्कीम इनका फेल है उसी स्कीम में बोला जा रहा है कि सत्तर साल के बुजुर्गों को पांच लाख रुपए तक का आयुष्मान योजना के तहत जो उनका इलाज मुफ्त करवाया जाएगा। कहाँ होता है इलाज यार, जा करके देखो ना अस्पतालों में, पूछो लोगों से जो प्रैक्टिकल जिन्होंने किया है, थोड़ा यूट्यूब पे सर्च कर लेना आप, आपको समझ में आ जाएगा। आगे देखो, गरीबों के लिए मुफ्त राशन योजना दो हजार उनतीस तक चलाई जाएगी। ये तो वही बात होगी, जो पॉलिसी चल रही है उसी को आगे चला जा, चलाया जाएगा। देश में चुनाव क्यों आता है, घोषणा पत्र लोग क्यों जारी करते हैं? ताकि कुछ नया स्कीम आए। पुरानी जो स्कीम चल रही है उसको दो हजार उनतीस तक हम लोग लागू जारी रखेंगे। भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि देश से हम लोग गरीबी को खत्म कर देंगे। अब देश में गरीबी को खत्म कर रहे हैं और आप राशन भी दे रहे हैं मुफ्त, मुफ्त देना चाहिए राशन, मैं इसका समर्थन में, लेकिन आप लोगों को जरूरत ही नहीं पड़नी चाहिए थी कि मुफ्त राशन दो। आप गरीबों का जीवन शैली को स्तर को ऊंचा करिए, उनको मंथली कुछ अमाउंट दे दीजिए, कुछ पैसा दे दीजिए राशन की जगह। आप जिस प्रकार से इनके स्कीम में थी कि सालाना बहत्तर हजार रुपए देंगे, आप एक लाख रुपए पचास हजार रुपया सालाना देने की बात आप करो तो उससे गरीब वर्ग ज्यादा खुशी होगा, ना कि राशन से। क्योंकि बहुत सारा गरीब वर्ग तो खेती बाड़ी करके राशन इकट्ठा कर ही लेता है, और राशन का तब भी आप राशन चलो दिया, लेकिन आप अगर राशन के साथ साथ गरीबी रेखा के नीचे वाले लोगों को जिस प्रकार से congress ने वादा किया गरीबों से कि बहत्तर हजार रुपया सालाना मिलेगा, यही स्कीम अगर भारतीय जनता पार्टी अगर अपने स्कीम में शामिल करती तब देश की गरीबों को थोड़ा लाभ होता, वरना ये भी जो स्कीम है ये पूरी तरीके से विफल है। ठीक है, जो योजना चल रहा है उसी को आगे बढ़ाने की बात हो रही, तो ये भी पूरी तरीके से किसी भी तरीके से एक्सेप्टेबल ये दोनों ही योजनाएं नहीं है, तो इसको हम लोग काट सकते हैं। ठीक है, अगर आप मेरे से संतुष्ट नहीं होंगे तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं वही बात करूंगा जो टू द पॉइंट रियल होगा और जिससे भारत की जनता को, आवाम को लाभ पहुंचेगा, जिससे नुकसान कोई प्रॉफिट होना ही नहीं है, उसके बारे में हम सीधा रेड क्रॉस कर देंगे आप लोगों को। तीसरा है कि गरीबों को तीन करोड़ रुपए घर दिए जाएंगे। देखिए, भारतीय जनता पार्टी का यह वादा था कि दो हजार चौबीस तक तो है एक भी गरीब वर्ग, गरीब परिवार का सब सभी लोगों का पक्का मन, मकान बन जाएगा, प्रधानमंत्री आवास योजना कहते हैं। लेकिन कितना बना, उसका तीस परसेंट भी उसका योजना का जो है समावेश सफलतापूर्वक नहीं हो पाया। इन तीनों कंटिन्यूअसली आप घोषणा पत्र को पढ़ोगे ना, तीनों ही घोषणा पत्र वैसे है जो पीछे के रिपीट किए गए, पीछे का जो घोषणा पत्र था उसी को रिपीट किया जाएगा। चलिए हम लोग देखते हैं। वैसे इन्होंने अपना वादा जो किया था उसका थर्टी परसेंट भी पूरा नहीं किया है, इसलिए इसको रेड क्रॉस हम लोग भी जारी करेंगे कि इस बात की क्या गारंटी है कि आप दो हज़ार उनतीस तक जो है वापस से इतना क्या दो हज़ार उनतीस तक अपना किया गया वादा जो है पूरा कर लेंगे, कैसे मान सकते हैं? क्योंकि आपका वादा अगर चौबीस तक में पूरा करने का था, आपने नहीं किया, तो उनतीस तक में कैसे करोगे? इस बात की क्या गारंटी है? मोदी की गारंटी घोषणा पत्र में लिखी हुई आपको मिलेंगी, मोदी की गारंटी। तो मोदी की इस बात की क्या गारंटी है कि जो आपने घोषणा पत्र में जिक्र किया, जिक्र किया है वो दो हज़ार उनतीस तक वो घोषणा पत्र पूरी तरीके से सफल हो पाएगा? इसकी कोई गारंटी है? जीरो गारंटी। आगे बढ़ते, मुद्रा योजना के तहत लोन की सीमा बीस लाख रुपए तक की जाएगी। इससे क्या फायदा है बताओ?
मुद्रा योजना के तहत 20 लाख रुपए की लोन की सीमा जो है निर्धारित की गई। लोन की राशि को बढ़ा रहे हो, इससे हमको और आपको क्या लाभ है भाई, क्या लाभ है बताओ? आप 10 लाख रुपए अगर आपको लोन मिल रहा था, 20 लाख रुपए तक आपको लोन मिल जाएगा, इससे आपको फायदा क्या है ये बताओ ना मुझे। कर्ज तो आपको भरना ही है, कर्ज तो माफ हो नहीं रहा है आपका, किसानों का कर्ज तो माफ हो नहीं रहा है, तो कर्ज माफ होने की बात होती तो कुछ आ, समझ में भी आता, और यहाँ पे कर्ज और बढ़ा कर देने की बात आ रही है। चलो थोड़ा सा हमको इससे संतुष्टि होगा, हमको 10 लाख का जरूरत था, मुद्रा योजना के तहत अब हम 20 लाख रुपए वहां से उठा सकते हैं, लेकिन इससे प्रॉफिट क्या होगा? उस कर्ज को चुकाना नहीं है क्या? चुकाना है उस कर्ज को। तो इससे कोई डायरेक्टली जो है कोई कोई भी किसी भी प्रकार का लाभ हमें नहीं दिखता हुआ नजर आ रहा है। सीएए के तहत लोगों को नागरिकता दी जाएगी, चलो मान लिया, लेकिन इससे भारत की जनता को क्या फायदा? सीएए के तहत अगर नागरिकता दी जाएगी, हमको इस इससे क्या लेना देना? एक गरीब परिवार को, एक आदिवासी को, एक दलित को, एक जनरल को क्या इससे फायदा बताओ? कोई फायदा नहीं है। देश में कोई आकर के बस रहा है, उसको नागरिकता दे रहे, उससे मेरे को क्या फायदा? देश की जनता अपना प्रॉफिट देखती है। देश की जनता को देश में रहने के लिए अपना वो देश का वासी वो टैक्स पे करता है, उसको इस प्रॉफिट से, इस योजना से उसको क्या फायदा? तो ये भी योजना जो है पूरी तरीके से फ्लॉप है। आप ठीक है नागरिकता दे रहे हो, सीए को लागू कर रहे हो, लेकिन देश की जनता को इससे क्या फायदा? कोई फायदा नहीं है। तो स्टार्टिंग का पांच का पांच घोषणा पत्र विफल है। आगे बढ़ते हैं। यूसीसी देश भर में लागू होगा, ये अच्छा है। यूनिफॉर्म सिविल कोड देश में लागू होना चाहिए। ये वैसे 2024 से पहले इसे लागू करने की घोषणा पत्र भारतीय जनता पार्टी ने 2024 से पहले यूसीसी कानून को लागू करने की बात कही थी, लेकिन कोई बात नहीं, आपको समय लग रहा है, लेकिन ये कानून अच्छा है। यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में मैं एक पर्टिकुलर वीडियो बना दूंगा कि क्या होता है ये। बस इतना समझिए कि हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सभी धर्मों को समान मान्यता, यही है यूनिफॉर्म सिविल कोड। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। वन नेशन वन इलेक्शन लागू करना, वन नेशन वन इलेक्शन लागू करना यह पूरी तरीके से पॉलिटिकल एजेंडा है, इसलिए इसका विरोध होना चाहिए, क्योंकि वन नेशन वन इलेक्शन के तहत अपोजिशन को पूरा दबाने की बात हो रही है और लोकसभा एक बेहतर लोकतंत्र के लिए देश में अपोजिशन का होना बहुत जरूरी है, एक मजबूत अपोजिशन को होना बहुत जरूरी है, वरना आप रूस को देख सकते हैं, अपोजिशन को खत्म करके पुतिन का वहां पर तानाशाही चल रहा है। आप दक्षिण नॉर्थ कोरिया को आप देख सकते हैं, चाइना को आप देख सकते हैं। इसीलिए एक बेहतर अपोजिशन को होना बहुत जरूरी है, वरना मन मर्जी तरीके से संविधान के साथ छेड़छाड़ होगा, देश की जनता के साथ छेड़छाड़ होगा, क्योंकि इस सरकार की जो कठोर नीतियां है उसको देश की जनता ने बहुत शानदार तरीके से देख लिया। बड़े से बड़ा विरोध प्रदर्शन को इतना आसानी से मामूली करार देते हुए ये लोग जैसे इग्नोर करते हैं, इनकी मीडिया जैसे इग्नोर करती है, चाहे सोनम वांगचुक का 21 दिन का भूख हड़ताल हो या तो किसान आंदोलन, सालों भर चलने वाला किसान आंदोलन हो, दिल्ली में इतने बड़े बड़े प्रोटेस्ट हुए, वे सारे सारी चीजों को, बड़े से बड़े आंदोलन को इस सरकार के द्वारा कैसे कुचल दिया जाता है, इसको देश की जनता ने देख लिया। यानी कि कल के डेट में अगर इनकी मजबूत सरकार बन जाती है, जो 400 सीटों का वादा, उस पर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा कि 400 सीटों के बारे में लोग इतना क्यों ढिंडोरा पीट रहे और वो चार जन्म में इनका पूरा नहीं होने वाला है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो 400 सीटों का जो वादा कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी, वो क्यों कर रहे हैं, क्या ही जरूरत है कि 370 प्लस सीटें इन्हें चाहिए, वो भी मैं आप लोगों को समझाऊंगा, क्योंकि 370 प्लस सीटें मिल जाने से कितनी पावर आ जाती है एक सरकार के पास, उसके लिए मैं एक पर्टिकुलर वीडियो आप लोगों को बना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो वन नेशन वन इलेक्शन लागू करना जो है पूर्णतः बेकार है। इनका कहना यह है कि देश में हर एक इलेक्शन में पैसा ज्यादा खर्चा होता है, ठीक है, लेकिन उसका तर्ज, उसका मॉड्यूल क्या होना चाहिए, उससे अपोजिशन भी सहमत हो तभी यह सही है। अपोजिशन अगर सहमत नहीं है तो ये गलत है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि अगर इलेक्शन के बारे में बात आती है तो सभी को समान अधिकार मिलना चाहिए, अपोजिशन को भी और जिसकी सत्ताधारी पार्टी है वो भी। आगे बढ़ते हैं। पेपर लीक नियंत्रण के लिए कानून लाएंगे, ये बहुत अच्छा है, ये congress ने भी इसे बोला है, पेपर लीक का नियंत्रण का कानून, यानी कि दोनों ही पार्टियों की तरफ से आ रही है, तो ये भारत के युवाओं के लिए थोड़ी अच्छी बात है। लेकिन नौकरियों के बारे में भी थोड़ा जिक्र कर देते तो अच्छा था। फसलों की एमएसपी में वृद्धि होगी, किसान सम्मान निधि योजना जारी रखेंगे। देखिए, जो योजना पहले से था वही जारी रखेंगे, एमएसपी देंगे नहीं। बोला है कि फसलों में एमएसपी की रेट को हम लोग बढ़ाएंगे। इससे भी मुझे, मुझे पूरा उम्मीद है कि भारत के किसान पूर्णतः असहमत है। वहां पर एमएसपी देने की गारंटी हो रही है, यहाँ पे एमएसपी का दाम बढ़ाने की बात आ रही है, और बाकी आपका किसान सम्मान निधि योजना जो चल रहा था वही चल रहा है। इसके अलावा बुलेट ट्रेन का विस्तार पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, गुजरात के अलावा पूरब, उत्तर पूर्व, पूरब, उत्तर और दक्षिण भारत में भी किया जाएगा। ये आपका सही है, चलो मान लीजिए। तो इन 10 घोषणाओं में आप जब ध्यान देंगे तो सिर्फ 3 घोषणाएं आपके काम के लगेगी, बाकी का बाकी 7 जो घोषणा है वो बिल्कुल ही बेकार है, बिल्कुल बिल्कुल ही रद्दी है। ऐसा इसलिए क्योंकि यहां से भारत की जनता को, भारत के देशवासियों को कोई इससे प्रॉफिट नहीं। किसान के बारे में कहां पर बात है ढंग की, गरीब के बारे में क्या बात है, दलित के बारे में क्या बात है, युवाओं के बारे में क्या बात है, कोई बात नहीं। भारतीय जनता पार्टी के द्वारा ये जो घोषणा पत्र जारी किया है ये पूर्णतः इसको 10 में से 0 मार्क्स मिलेगा। 10 में से 0 अंक आप इस भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र को दे सकते हैं। वहीं अगर congress के घोषणा पत्र को अगर हम लोग बात करें तो हम लोग इसको 10 में 8 मार्क्स आराम से दे सकते हैं। तो एक तरफ 10 में 0, एक तरफ 10 में 8, क्योंकि भारत की जनता को जिससे लाभ नहीं होगा वो घोषणा पत्र पूर्णतः बेकार है। भारत की जनता को क्या उससे प्रॉफिट हो रहा है, ये इस बात का जरूरी रहता है। इस वीडियो को देखने के बाद आप ये भी डिसाइड कर सकते हो कि आप तो congress पार्टी से हैं। मैं पहले ही बता दूं कि मैं भारत के किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं हूं, लेकिन हाँ, देश में अगर कुछ गलत होगा तो सही होगा उसको सही बोलना है, जो गलत है होगा वो उसको गलत बोलना है, टू द पॉइंट बात करना है। वाकई आपकी अपनी सोच है, आप कमेंट बॉक्स में उसको कुछ भी लिख सकते हो, उससे मुझे रद्दी भर भी फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन देश की जनता को उससे क्या फर्क पड़ता है ये महत्वपूर्ण है। किसी भी देश में सबसे बड़ी जो नेशनल इशू है वो गरीबी है, गरीबी है, वो बेरोजगारी है, वो महंगाई है। तो अगर किसी भी सरकार के द्वारा गरीबों को लेकर के, बेरोजगारी को लेकर के, महंगाई को लेकर के किसी भी प्रकार का चुनावी घोषणा पत्र में जिक्र नहीं होगा तो किस बात का चुनाव, किस बात का कोई पॉलिटिकल पार्टी को वोट देने के लिए जाएंगे? वोट देना ही नहीं चाहिए। ऐसे में देश के जो आम जरूरतें हैं उसको पूरा करने के लिए घोषणा पत्र में अगर जिक्र ही नहीं है तो किस बात का घोषणा पत्र? भारत के प्रधानमंत्री माननीय narendra modi साहब कहते हैं कि पकौड़ी तलना क्या रोजगार नहीं है। मैं उनसे कहना चाहूंगा कि भारत का कौन सा राजनेता, कौन सा मंत्री का बेटा पकौड़ी तलता है बताओ?
गवर्नमेंट जॉब भारत के युवाओं की नीड है जो गवर्नमेंट जॉब, सरकारी नौकरियां भारत के युवाओं का अधिकार है, हक है। तो सालों से चलता हुआ है, हर एक देश वहां के युवाओं को सरकारी नौकरी उपलब्ध करता है। आप तेजी से प्राइवेटाइजेशन की तरफ बढ़ रहे हो, लेकिन देश के युवाओं को रोजगार, देश की आबादी पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा है और दुनि-, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा बेरोजगारी भी हमारे देश में है। तो उस बेरोजगारी को खत्म करने के लिए कौन सा सरकार कैसी स्कीम ला रही है, यह ज्यादा जरूरी है। देश में आबादी को कंट्रोल करने लाने के लिए आपकी तो क्षमता है नहीं, इधर उधर के सिर्फ हिंदू मुसलमान को लड़ाने की बातें सामने आएंगी, लेकिन देश की पॉपुलेशन इतनी तेजी से बढ़ रही है, ब्लास्ट हो रही है। हमारे पास ना पैसा है चाइना की तरह, ना हमारे पास जमीन है चाइना की तरह, तो आप देश की आबादी जो बढ़ रही है उसको कंट्रोल करने के लिए कहां कोई कुछ कर रहा है। देश की जनसंख्या को काउंट करना तो सबसे आजकल हर एक देश की प्राथमिकता होती है, वो भारत के लिए एक विकल्प हो गया। देश की जनसंख्या को काउंट करने की जिम्मेदारी सरकार की है ही नहीं, समझ रही है। अरे होगा होगा देखा जाएगा यार, बाद में करेंगे। और मैं आपसे बोलता हूं, लोकसभा चुनाव के बाद जो पहला काम जो होगा वो है पॉपुलेशन काउंटिंग। और ऐसा इसलिए क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने जो वादा किया था कि जातिगत जनगणना हम करवाएंगे, वो इन्होंने नहीं करवाया। अब जाहिर सी बात है कि अब पहले करवा देते तो जातिगत जनगणना के आधार पर इनका वोट में इफेक्ट पड़ता, लेकिन अब इलेक्शन के बाद ये लोग करवाएंगे। काफी शातिर है ये लोग, ऐसे थोड़ी पॉलिटिक्स होती है, काफी शातिर तरीके से होता है। तीसरा है अग्निवीर स्कीम, जिसके बारे में मैंने पहले ही बात किया कि देश का सबसे घटिया स्कीम जो है अग्निवीर स्कीम है। भारत की फौज, भारत की रक्षा के साथ किया गया मजाक है अग्निवीर स्कीम, जिससे देश के युवाओं को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंच रहा है, जिनके अंदर मातृभूमि को लेकर के, देश की रक्षा करने को लेकर के जो सपने और ख्वाब उन्होंने सजाए रखे हैं, उस, इस स्कीम के तहत उन ख्वाबों को कुचला जा रहा है। इसलिए अग्निवीर योजना भारत की सबसे घटिया योजना में से एक है। आगे बढ़ते हैं, आपने मणिपुर की घटना सुनी, मणिपुर किस प्रकार से जला और मणिपुर में किस प्रकार से डेमोक्रेसी खत्म हुई। मणिपुर के बारे में आज देश की कोई भी नेशनल मीडिया बात नहीं कर रही, जबकि मणिपुर कितना बड़ा इशू है आप लोग समझ सकते हैं। देश में एक ऐसा राज्य जो लगातार चल रहा है, लेकिन प्रधानमंत्री मौन है, प्रधानमंत्री उस सिचुएशन को कंट्रोल में नहीं कर पा रहे हैं। ऐसे में तो भारत का कोई भी राज्य चलेगा, प्रधानमंत्री ऐसे इग्नोर कर देंगे। अगर मान लो उत्तर प्रदेश में ऐसा घटना घट रही होती तो क्या करते भारत के प्रधानमंत्री? मणिपुर को इग्नोर करना भारत की जनता के हितों में यह आवाज उठनी चाहिए कि एक राज्य चल रहा है, देश के प्रधानमंत्री उस सिचुएशन को कंट्रोल नहीं कर पा रहे। ये कितनी बड़ी दुखद बात है बताओ। आगे जब हम लोग बढ़े तो आप लोगों ने सोनम वांगचुक का प्रोटेस्ट देखा, 21 दिनों तक महात्मा गांधी के बराबर भूख हड़ताल इन्होंने किया। 21 दिनों तक भूख हड़ताल को इग्नोर कर दिया गया। भारतीय जनता पार्टी के द्वारा जो वादा किया गया था कि लद्दाख में हम लोग, लद्दाख को हम लोग सिक्स्थ शेड्यूल में शामिल करेंगे, या यहाँ के लोग डिमांड कर रहे हैं कि वहां पर उनकी अपनी असेंबली होनी चाहिए, अपनी विधानसभा होनी चाहिए। केंद्र सरकार ने अपना वादा करने के बावजूद लद्दाख को पूरी तरीके से इग्नोर कर दिया। इसके बाद आता है किसान आंदोलन। आप लोगों को पता है आज से कुछ सालों पहले किसान आंदोलन हुआ था तीन कृषि बिल के विरोध में। सालों भर तक प्रोटेस्ट होता है, लेकिन मैंने आपको पीछे भी बताया कि जैसे ही पंजाब में इलेक्शन आता है तीनों कृषि बिल को वापस ले लिया जाता है और किसानों से वादा किया जाता है कि एमएसपी उन्हें दिया जाएगा, लेकिन आज तक किसानों का वादा, किसानों के साथ किया गया वादा पूरा नहीं हुआ। तो मणिपुर की घटना लद्दाख की घटना और इस किसान आंदोलन से हमें पता चलता है कि देश में सरकार किस प्रकार से तानाशाही कर रही है और मनमानी तरीके से बड़े से बड़े आंदोलन को कुचलने का काम कर रही है, इग्नोर करने का काम कर रही है। अब आप बोलेंगे कि पंजाब, मणिपुर और लद्दाख से क्या ही फर्क पड़ता है, वहां कितनी लोकसभा सीटें हैं, कुल मिलाकर के 15 या 20, लेकिन इससे फर्क पड़ता है क्योंकि कल के डेट में अगर उत्तर प्रदेश ऐसे चलेगा, महाराष्ट्र ऐसे चलेगा, बंगाल ऐसे चलेगा, बंगाल के लोग ऐसे अगर विरोध प्रदर्शन करेंगे, यहां से संदेश मिलता है कि केंद्र सरकार उस राज्य में होने वाले ऐसे ही विरोध प्रदर्शन को आसानी से कुचल देगी, आसानी से इग्नोर कर देगी। क्योंकि यहां पर भी विरोध प्रदर्शन कोई कम नहीं हुआ था, लेकिन देश की गोदी मीडिया ने उसे न्यूज चैनल पर नहीं चलाया, न्यूज चैनल पर कहीं पे भी उसकी खबरें दिखाई नहीं दी। अब न्यूज चैनल दिखाएगा ही नहीं तो आपको पता कैसे चलेगा कि देश में क्या हो रहा है। लास्ट में अलग अलग यूट्यूब चैनल, छोटे छोटे मोबाइल फोन और यूट्यूब चैनल के जरिए आपको जानकारी मिल रही है कि कैसे अपने ही देश में मणिपुर, लद्दाख और किसानों के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। साल 2019 के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने देश की जनता के साथ अपने चुनावी घोषणा पत्र के माध्यम से 10 बड़े वादे इसी प्रकार से किए थे। उसमें से मात्र 5 वादे पूरे हुए और 5 बड़े वादे अभी भी बाकी, यानी कि 50% पॉलिसी इनके द्वारा मैनिफेस्टो में कही गई बात इन्होंने सच की। खैर, हम लोग ये समझ लेते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा कौन से वादे पूरे किए गए और कौन से वादे पूरे नहीं किए गए। सबसे पहला वादा, जो सबसे बड़ा अचीवमेंट इस इस राजनीतिक पार्टी भारतीय जनता पार्टी का अपने सत्ता के दौरान रहा, वो है आर्टिकल 370। आर्टिकल 370 भारत का के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है और निश्चित तौर पे भारतीय जनता पार्टी को चुनाव में इसमें बहुत प्रॉफिट होगा। और जिसमें मैंने बताया कि जो अच्छी चीजें होगी उसके लिए जरूर हम लोगों को अप्रिशिएट करना चाहिए, जो गंदा होगा, जो बेहुदा मजाक होगा, जो घटिया होगा, उसके बारे में विरोध प्रदर्शन भी करना चाहिए। आर्टिकल 370 देश के लिए एक बड़ा अचीवमेंट है, इसके लिए हमें भारतीय भारतीय जनता पार्टी का तारीफ करना चाहिए। दूसरा है कि राम मंदिर, राम मंदिर भी एक बड़ा मसला था, कोर्ट ने परमिशन दिया। ऐसे तो भारतीय जनता पार्टी को हम लोग बहुत ज्यादा क्रेडिट देते हैं, लेकिन वास्तविकता में ये जो पूरा क्रेडिट है ये दिया जाना चाहिए सुप्रीम कोर्ट को। लेकिन एक क्रेडिट हम लोग दे सकते हैं मंदिर को बनवाने से लेकर के, परमिशन सुप्रीम कोर्ट ने दिया, लेकिन काफी तेजी से भारतीय जनता पार्टी ने, भले उनका इंटेंशन जाहिर सा बात है कि लोकसभा चुनाव से पहले मंदिर आपको पता है कि पूरा तरीके से बना भी नहीं था, इनकम्प्लीट था, उसका उद्घाटन किया गया। जाहिर सा बात है एक ही उद्देश्य है उसके पीछे, लोकसभा चुनाव। लोकसभा चुनाव की वजह से ही इतनी फास्ट और इतनी तेजी से जो है देश में इतने बड़े बड़े इश्यूज है उसको इग्नोर करके मंदिर का निर्माण पहले हुआ। चलो इसके लिए भी अप्रिशिएट करते हैं एज ए हिंदू, इस बात का हम अप्रिशिएट करते हैं कि राम मंदिर जो है भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। bjp के कार्यकाल की जो तीसरी सबसे बड़ी सफलता है वो है तीन तलाक। तीन तलाक को खत्म करना भारतीय जनता पार्टी की एक बड़ी अचीवमेंट है। इसके लिए मैं उनको अप्रिशिएट करना चाहूंगा, तारीफ करना चाहूंगा। जो अच्छी है उसका तारीफ होना चाहिए। चौथा है आपका सीएए। सीएए निश्चित तौर पे बहुत लोग इसके पक्ष में होंगे, बहुत लोग इसके विपक्ष में होंगे। देखिए, सीएए के तहत आप कह सकते हैं कि मेरा मेरा किस प्रकार का इसके प्रति ओपिनियन है, मेरा न्यूट्रल ओपिनियन है। ना इसके लिए मैं बहुत ज्यादा खुश हूं, ना मैं इसके लिए बहुत ज्यादा दुखी हूं। निश्चित तौर पे इससे भारत के नागरिकों को थोड़ा नुकसान ही होगा, क्योंकि जाहिर सी बात है कि देश में ऑलरेडी इतना ज्यादा पॉपुलेशन है, देश में बेरोजगारी पहले से है, देश में युवाओं की संख्या तो कम है नहीं, देश में गरीबी है, बेरोजगारी है, महंगाई ऑलरेडी चरम पर है, और देश में अगर किसी आप दूसरे देश के नागरिकों को नागरिकता दोगे तो वो लोग भी अपने लिए वो नौकरी मांगेंगे, घर मांगेंगे, पॉपुलेशन एक तो इंडिया के ज्यादा है, तो सीएए को लागू करना मेरे हित में तो कोई समझ के परे है, लेकिन तब भी चलो राष्ट्र हित में यह तो समय ही बताएगा कि सीएए से भारत को कुछ फायदा हुआ या इससे नुकसान हो रहा है, ये तो वक्त बताएगा। अभी अभी तो लागू ही हुआ है, पहले थोड़ा सा समय देते हैं इसको, उसके बाद इसके बारे में विशेष रूप से हम लोग एक वीडियो बना देंगे। आगे है महिला आरक्षण बिल। महिला आरक्षण बिल भी भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ा अचीवमेंट है, इसके लिए भी हमें इनका तारीफ करना चाहिए। वैसे ये जनगणना के बाद ही देश में इंप्लीमेंट होगा, लोकसभा चुनाव के बाद और जनगणना के बाद देश में महिला आरक्षण बिल को इंप्लीमेंट किया जाएगा। लेकिन चूंकि ये बिल लागू हो गया है तो निश्चित तौर पे हम लोग इस बिल का तारीफ कर सकते हैं। आगे हम लोग बढ़ेंगे, अब आगे उन मुद्दों को समझ लेते हैं जो भारतीय जनता पार्टी ने वादा किया और उन वादों को पूरा नहीं कर पाए। सीएए और एनआरसी एक साथ जिक्र में आया था। सीएए देश में लागू तो हो गया, लेकिन एनआरसी अभी तक लागू नहीं हुआ। तो एनआरसी जो है अभी तक भारतीय जनता पार्टी के द्वारा वादा किया गया और उसको पूरा नहीं किया गया। ये एनआरसी क्या है इसके बारे में पर्टिकुलर एक वीडियो बना देंगे, या तो बीच बीच में मैंने अपने पुराने वीडियो में जिक्र किया है, आप देख सकते हैं। नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स, यानी कि सिटीजन का क्या रहेगा, एक रजिस्ट्रेशन होगा कि भारत का नागरिक कौन है कौन नहीं है। दूसरा है यूनिफॉर्म सिविल कोड, यूसीसी को भी लागू करने की वादा पिछले 2019 के ही लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने किया था। यूनिफॉर्म सिविल कोड भी देश में अभी तक लागू नहीं हुआ है, लेकिन हो जाएगा अगर इनकी सरकार बनती है तो मुझे उम्मीद है। तीसरा जो सबसे बड़ा हमें देखने को मिल रहा है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा किया गया जुमला कि 5 ट्रिलियन इकोनॉमी को 2022 तक बनाने का वादा था माननीय हमारे प्रधानमंत्री साहब का, लेकिन भारत की जो इकोनॉमी है वो अभी तक मात्र 3.7 ट्रिलियन डॉलर तक ही बन पाई है। 5 ट्रिलियन डॉलर तो बहुत दूर की बात है। प्रधानमंत्री अपने भाषणों में कहते हैं कि 2025 तक हम लोग भारत की इकोनॉमी को 5 ट्रिलियन बना देंगे। आरबीआई के गवर्नर कह रहे हैं कि 2025 तक क्या 26 तक भी ये पॉसिबल नहीं है। ठीक है, आरबीआई के गवर्नर जो बात बोल रहे हैं उनसे भी ज्यादा होशियार निकल गए हमारे देश के प्रधानमंत्री। कम पढ़े लिखे होंगे हमारे आरबीआई के गवर्नर साहब, ये थोड़ा सा ज्यादा पढ़े लिखे, समझे। तो इनका कहना है कि 2025 तक हम अचीव कर लेंगे। गवर्नर साहब कह रहे हैं, राजन साहब कह रहे हैं कि भाई 2026 तक भी आप नहीं कर पाओगे। तो फिर अब किसकी बात सही है आप खुद अंदाजा लगा। खैर आगे बढ़ा जाए, नमामि गंगे स्कीम।
नमामि गंगे स्कीम के तहत भारतीय जनता पार्टी ने देश की आम जनता का टैक्स के द्वारा दिया गया पैसा का बीस हजार करोड़ रुपया निकाला और इन्होंने बोला कि गंगा की सफाई में हम लोग इसको खर्च करेंगे। आपको मालूम होगा कि मात्र 27 परसेंट पैसा अभी जो है खर्च हुआ है, बाकी का पैसा कहाँ गया? खर्चा हो गया होगा कहीं पे सूट खरीदने में, है भोकाल दिखाने में, इलेक्शन में पोस्टर लगाने में, कहीं पे खर्चा हो गया होगा। ये पैसा तो सौ परसेंट निकला मेरे दोस्त, और सौ परसेंट पैसा में से सत्ताईस परसेंट का हिसाब अभी है, बाकी का पैसा कहाँ गया किसी को कोई जानकारी नहीं। अगला है प्रधानमंत्री आवास योजना। प्रधानमंत्री आवास योजना भी पूरी तरीके से फेलियर होता हुआ हमें नजर आया है। जिस प्रकार से भारत के प्रधानमंत्री ने वादा किया था कि जितने गरीबों के लिए हम लोग आवास बनाएंगे, उसका लक्ष्य का तीस परसेंट भी अचीव नहीं हो पाया है, जो कि काफी दुखद है। ठीक है, तो प्रधानमंत्री आवास योजना को भी और पांच साल के लिए आगे बढ़ा दिया गया। लेकिन देखो भाई, पुराने स्कीम को कंटिन्यू करने से सरकार नहीं चलती, और देश की जनता अगर इससे सेटिस्फाइड होती है तो मैं उनकी मूर्खता पर भी हंसना चाहूंगा कि भाई जाहिर सा बात है, एक पॉलिटिकल पार्टी आपके हितों के लिए नए से नए स्कीम लाई जा रही है और इनका कहना है कि पुराना वाला जो चल रहा है वही चलेगा चचा। ठीक है, अब मुझे तो ये बिल्कुल समझ के परे है कि अगर इससे भी अगर आप सेटिस्फाइड है तो बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि इससे नुकसान आप ही को है। आशा करते हैं ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद।